मित्रों, आप सभी का RC टेक्निकल चैनल में स्वागत है। satoshi माइनिंग ऐप में OEX टोकन का विड्रॉल लेने के लिए जो वॉलेट एड्रेस लिंक कर रहे थे आप, उसका तो एक डिटेल्ड वीडियो मैं बना ही चुका हूं, लेकिन लेटेस्ट अपडेट बहुत बड़ी है और ये कह लेते हैं कि गड़बड़ झाला का अपडेट है। अभी यहाँ पर कुछ चीज़ें हल्की सी क्लियर नहीं है, लेकिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इतनी इंपॉर्टेंट है कि पूछिए नहीं, क्योंकि अगर आप इस चीज़ को नहीं करेंगे तो आपका विड्रॉल फंस जाएगा, क्योंकि इनका अभी ये 9 घंटे पहले का अपडेट है। तो ये वीडियो आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट होने वाली है आप खुद समझ सकते हैं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा करके ऑल टच कर लीजिए। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए और यहाँ पर आपको हर अपडेट मिलती रहती है, चाहे वीडियो बन पाए या ना बन पाए। साथ ही यहाँ पर चैनल के बायो में जा कर के आप यहाँ पर इसको ओपन कर लीजिए। यहाँ पर डिस्कशन ग्रुप में आप अपना satoshi APP का हैश कार्ड या कोई भी कोड वगैरह शेयर करना चाहें तो शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर लिंक शेयर करना अलाउ नहीं है। तो इस तरीके से आप चैनल को, टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें। अब चलते हैं सीधा टॉपिक पर। इनका जो अभी 9 घंटे पहले का अपडेट है वो ध्यान से देखिए। OPENEX का अपडेट, इसको पूरा ओपन कर लेते हैं। इन्होंने कहा है कि हमारा OEX app, जो इनका टेस्ट नेट का ऐप है ये वाला, इसका अपडेट इनका आ चुका है और नया अपडेटेड वर्जन क्या है, वर्जन आप यहाँ से देख सकते हैं 0.1.9 प्री रिलीज रिलीज हो चुका है। तो इसको आपको अपडेट कर लेना है, या जो लोग अभी OEX के टेस्टनेट में शामिल नहीं हुए हैं, अब तो ये जान लें कि उनको पक्का शामिल होना ही होना है। उनका ऐप का लिंक हमारे इसी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, वहां से जा कर के ऐप को जैसे ही ओपन करेंगे इस तरीके से पेज ओपन होगा। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये ओल्ड वर्जन है, ये गिटहब वाला नया वर्जन है, वर्जन 0.1.9। आपको इसी पे टच करना है, डाउनलोड फ्रॉम गिटहब, और इसके बाद आपको यहाँ पर जो 3 डॉट मिल रहा है, इस 3 डॉट को टच करेंगे, डाउनलोड में जाएंगे। डाउनलोड में सबसे ऊपर देखिए OEX alpha version 0.1.9 दिख रहा है, इसको टच करेंगे। टच करने के बाद आप इंस्टॉलर पर जाएंगे और इसको हम डाउनलोड किए हैं तो हम अपडेट करेंगे, आप इंस्टॉल कर लेंगे। ये काम आपको पहले कर लेना है। अब हम आ जाते हैं सीधा टॉपिक पर। सीधा टॉपिक पर आते हैं और टॉपिक पर आने के बाद आपको बताते हैं कि करना क्या है। यहाँ पर इन्होंने जो अपडेट दिया है उसको बहुत ही ध्यान से देखते हैं।
इस नए अपडेट का मकसद क्या रहा इनका, OEX जो टेस्ट नेट है, अब ये ध्यान दीजिए टेस्ट नेट नहीं रह गया, यहाँ पर जो पार्टिसिपेट नहीं करेगा उसको विड्रॉल पहले नहीं मिलेगा, बाद में मिलेगा लेकिन इनिशियली नहीं मिलेगा। अभी वो भी आपको इसी अपडेट में आगे दिखाता हूँ कि इन्होंने कहा क्या है। ये कुछ प्रॉब्लम था जिसमें कि लोग अपना पास फ्रेज इस वॉलेट का जो OEX में था बैकअप नहीं कर पा रहे थे, शो नहीं हो रहा था, और मेमोरी ऑप्टिमाइजेशन की प्रॉब्लम थी, टेक्निकल इशू है ये। और इसके बाद जो आपने सतोशी में OEX पॉइंट माइन किए थे वो यहाँ पर दिख तो रहे थे लेकिन अपडेटेड नहीं दिख रहे थे। और दूसरा एजिक्स ऐप में जो पॉइंट आप माइन कर रहे थे वो भी आपको नहीं दिख रहे थे। एजिक्स ऐप का लिंक भी मैं आपको दे दूंगा, आप टेलीग्राम पर उसे भी डाउनलोड करके वहां पर भी चाहे तो माइनिंग स्टार्ट कर सकते हैं। अब इसके बाद OEX point from Satoshi app is not fully synchronized, मतलब जितना आपका ओ सतोशी ऐप में OEX पॉइंट दिख रहा था माइनिंग पॉइंट, उतना आपका ये OEX ऐप में जो टेस्ट नेट का कहा जाता है उसमें नहीं दिख रहा था। तो ये सब दूर करने के लिए ये अपडेट आया। अब गड़बड़ झाला क्या है, ये वेब थ्री का वॉलेट जो है आपका इंपोर्ट होना चाहिए OEX ऐप में फ्रॉम वेरिफिकेशन। यस, ये देखिए, can I use address from web three wallet like MetaMask, ये क्वेश्चन है, एफ ए क्यू है, फ्रीक्वेंसी और क्वेश्चन और उनके आंसर भी हैं। क्या वेब थ्री वॉलेट को हम मेटामास्क जैसे वॉलेट को का एड्रेस यूज कर सकते हैं? तो इन्होंने कहा है यस, लेकिन सावधानी भी बताया है कि आप मेटामास्क जो है वो गूगल प्ले या ऐप स्टोर से ही, मतलब एथेंटिक वर्जन ही डाउनलोड करिए, एपीके से ना डाउनलोड करिए। अब इसके बाद <coughs> why does my wallet backup in OEX app only shows the private key not a seed phrase, मतलब जब यहाँ पर आप कोई वॉलेट बनाते हैं या वॉलेट इंपोर्ट करने लगते हैं तो आपसे सीड फ्रेज नहीं मांगता है, प्राइवेट की मांगता है। तो इन्होंने बताया कि early version of our wallet imported via private key only support exporting the private key, मतलब अर्ली वर्जन जो होता है किसी भी वेब थ्री वॉलेट का वो प्राइवेट की को ही सपोर्ट करता है, वहाँ पर सीड फ्रेज नहीं आता, बाद में वो आता है क्योंकि वो सीड फ्रेज में इरिवर्सिबल एल्गोरिथम एक टेक्नोलॉजी है, ये काम करती है जो कि प्री लॉन्च वॉलेट में नहीं होता है। आगे सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट आपको मिलने वाली है, why I am not receiving the verification email in Satoshi app. मतलब सतोशी ऐप में जब आप ईमेल डाल करके वॉलेट लिंक करना चाहते हैं तो वॉलेट लिंक करते समय ईमेल पर आपको ओटीपी नहीं मिल रहा है। तो इन्होंने वही बताया जो मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि high demand caused a rate limit trigger, मतलब बहुत ज़्यादा डिमांड हो रही है, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आ रही है, इसलिए लोगों को नहीं मिल रहा है, इसलिए थोड़ा वेट कर लीजिए एक दो दिन का, इसके बाद ट्राई अगेन कीजिए। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट आपका ये है आ गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Can I only withdraw OEX token in OEX app after linking my address in Satoshi app?
ये क्वेश्चन है कि क्या satoshi APP में वॉलेट लिंक करने पर हम जो है उसका जो विड्रॉल लेंगे वो OEX app से होगा जो टेस्टनेट का ऐप है। तो इन्होंने कहा है initially withdrawal will be supported only through OEX app, मतलब शुरू शुरू में जो विड्रॉल मिलेगा वो OEX app से ही मिलेगा, दूसरे ऐप से नहीं मिलेगा। कि सतोशी में आपने ऐप मतलब वॉलेट एड्रेस लिंक किया तो आप सतोशी से विड्रॉल लेंगे। शुरू शुरू में जो लोग विड्रॉल लेना चाहेंगे वो OEX app के थ्रू ही विड्रॉल मिलेगा। इसीलिए इसको अपडेट किए कि ताकि सतोशी का जो पॉइंट है वो यहाँ पर आपका सिंक्रोनाइज रहे, कितना पॉइंट है कितना नहीं वो बनता रहे। अब दो तीन क्वेश्चन यहाँ पे रेज होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि बहुत सारे लोग जो OEX app ज्वाइन किए थे वहाँ पर नया वॉलेट बना लिए थे और वो लगभग अपना मिशन भी पूरा कर चुके हैं, ट्विटर का मिशन, टेलीग्राम का मिशन और सारे मिशन। अब यहाँ पर प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है कि अगर वो अब वही वॉलेट इंपोर्ट करते हैं जो वॉलेट उन्होंने satoshi APP में लिंक किया है, तो क्या फिर उसी ईमेल से, क्या फिर उसी ईमेल से, क्या फिर उसी ट्विटर से, क्या फिर उसी अपने टेलीग्राम से इस दूसरे OEX में जो अपना सतोशी में ऐप लिंक किए, एड्रेस लिंक किए हैं, उस वॉलेट को इंपोर्ट करके प्राइवेट की से क्या यहाँ पर टास्क पूरा कर पाएंगे? ये सारी चीज़ें बहुत गड़बड़ झाला है, क्योंकि अभी हमने ट्राई नहीं किया है। अगर कोई OEX testnet में पार्टिसिपेट नहीं किया है तो आप ध्यान दीजिए, जो वॉलेट आपने satoshi APP में लिंक किया हो वही वॉलेट के प्राइवेट की से आप OEX में वही वॉलेट इंपोर्ट करिएगा, दूसरा नहीं इंपोर्ट करिएगा। लेकिन जो लोग ऐसा नहीं किए हैं उनके लिए तो प्रॉब्लम है। मैं खुद वही किया था कि जो वॉलेट हमें लिंक करना था हमने वही वॉलेट शुरू में ही यहाँ पर किया था। मैं दोनों बातों बातें बताया था आपको बहुत पहले अपने वीडियो में कि आप वही वॉलेट लिंक करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, बाकी आपकी मर्जी। क्योंकि हमको ये पहले से ही कुछ अंदाज़ा था कि हो सकता है कि बाद में ऐसी कंडीशन लाएं, क्योंकि ये अपने OEX app पर कम्युनिटी डेवलप करने के लिए ऐसी कंडीशन डेवलप कर सकते हैं, ऐसी मैं मेरी पहले से ही सोच थी और लास्ट में वही हुआ। तो जो मैं बताता हूँ वो किसी ना किसी कारण से ही बताता हूँ कि यह करना बेटर रहेगा, बाकी आप अपनी मर्जी से करेंगे तो हो सकता है कि अच्छा रहे और हो सकता है कि गड़बड़ भी हो जाए। ये गारंटी नहीं है कि गड़बड़ ही होगा, लेकिन जो मैं बताता हूँ आपको काफ़ी रिसर्च के बाद, काफ़ी सोच समझ के बाद बताता हूँ। तो चलिए नेक्स्ट अपडेट जैसे आएगी आपको फिर अपडेट कर देंगे। लेकिन अगर आप ट्राई करना चाहें तो जैसे अलग-अलग ऐप में है, तो जो आप satoshi APP में वॉलेट लिंक किए हैं उसी ऐप से आप लॉग आउट करके उस ऐप को इंपोर्ट करके ट्राई कीजिए। अगर आपका अपने उसी ईमेल से, उसी अपने ट्विटर हैंडल से और उसी टेलीग्राम से वह एड्रेस भी वेरीफाई हो जाता है नया OEX app जो टेस्टनेट का है, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर ये बताइएगा कि हाँ, अगर आप उसी ईमेल से, उसी ट्विटर से, उसी टेलीग्राम से नया वॉलेट जो आपने सतोशी में लिंक किया है उसको OEX app में इंपोर्ट करके करना चाहें दोबारा फिर से, तो हो जा रहा है, जिससे कि सभी की हेल्प हो पाएगी। तो ये बात कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि ये सभी के लिए इम्पॉर्टेंट है और इससे सभी की मदद हो जाएगी। अब आपको मैं बताता हूँ यहाँ पर when will be able to withdrawal. ये इन्होंने कहा कि withdrawal will be commenced after the address linking in Satoshi app is completed and data is fully synchronized, expected to coincide with our centralised exchange listing. मतलब जैसे ही satoshi APP में एड्रेस की लिंकिंग पूरी हो जाएगी सभी की, और इसके बाद जो है डेटा सिंक्रोनाइज हो जाएगा। सिंक्रोनाइज का मतलब कि satoshi APP का डेटा और इनके OEX testnet का डेटा सिंक्रोनाइज हो जाएगा, और इसके बाद सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर लिस्टिंग की प्रक्रिया भी पूरी हो जाएगी, तब जा कर के विड्रॉल स्टार्ट होगा। अब हम आपको लेकर आके चलते हैं इनके ऐप पर, जो इनका टेस्टनेट का ऐप है। यहाँ पर देखिए, हमने वही वॉलेट ऐड किया था जो हमने कोर के समय सतोशी में, और वही वॉलेट यहाँ पर भी ऐड करूँगा, क्योंकि हमें विड्रॉल के लिए हो सकता है कि ट्रांजैक्शन करना पड़े, कोड की ज़रूरत लगे, तो हम वही अपना वॉलेट यहाँ पर <coughs> ऐड किए थे। लेकिन अगर कुछ लोग अलग-अलग वॉलेट ऐड किए हैं तो ध्यान दीजिए, जो आपने सतोशी में वॉलेट ऐड किया है उसको चाहे तो अगर दोबारा चेंज होता है तो उसको चेंज कर दीजिए, चाहे OKX के वॉलेट से, क्योंकि OKX wallet भी आपका एक डिसेंट्रलाइज वॉलेट है OKX app का, लेकिन शायद वहाँ पर दोबारा लिंकिंग प्रोसेस चेंज नहीं होगा सतोशी में। तो सबसे बेटर रहेगा कि आप OEX को फिर से डाउनलोड कीजिए अनइंस्टॉल करके गिटहब से, और इसके बाद वही वॉलेट जो आपने satoshi APP में लिंक किया है OEX का विड्रॉल लेने के लिए, उसी के प्राइवेट की से यहाँ पर ये नीचे जो इंपोर्ट का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर इंपोर्ट कीजिए। इंपोर्ट करने के बाद हम साइन इन करेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर कर लिया है, तो आप इंपोर्ट कर लीजिएगा। इंपोर्ट करने के बाद आप यहाँ पर देखिएगा कि 5 मिशन, पहले आप केवाईसी मत कीजिएगा, पहले आप 5 मिशन में जा कर के अपना ईमेल एड्रेस लिंक करिएगा। अपना ईमेल एड्रेस लिंक करने के बाद अगर आपका सब कुछ सिंक्रोनाइज हो जाता है तो ट्विटर वाला टास्क करिएगा, ट्विटर वाला मिशन, और इसके बाद टेलीग्राम वाला मिशन। अगर ये सब हो जाते हैं तो सो फार सो गुड है। इसके बाद आप केवाईसी का करिएगा, जिससे कि 10 यूएसडीटी आपको मिल जाएगा। अभी देखिए ऐप तुरंत मैंने अपडेट किया, कुछ नेटवर्क इशू हो सकता है या कुछ कारण है जिसके कारण ये नहीं खुल रहा है। बाकी मिशन कैसे कंप्लीट करना है इसका फुल डिटेल्ड वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगा और इस ऐप का लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, कोई लेटेस्ट अपडेट रहती है तो आपको वहीं पर मिलती रहती है। मिशन कैसे पूरा करना है इसका वीडियो पहले ही बना चुका हूँ, जा कर के आप उसे देख करके पूरा करिए। बहुत सावधानी से काम करिएगा, नहीं तो आपका गड़बड़ हो सकता है, विड्रॉल फंस सकता है। इसलिए जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी पुनः एक नए वीडियो के साथ हाजिर होऊंगा। धन्यवाद।